हम धमकियों से डरने वाले लोग नहीं हैं आप जेल बेजने की धमकी दे रहें आपके सामने सर उधर से कहने इनको जेल में भेजा जाएगा अरे भेजो जेल में जेल से कौन डरता है किसको डरा रहे हैं आप जेल से भाई आप भेजे जेल में मानिवर इस सदन की कारवाई के बारे में सत्ता पक्ष के लोग भीपक्ष के लोग ट्वीट करते हैं अब देख लीजे सर आपने एलाओ किया है वो बोल रहे थे मैं चुपचाप सुना सर ट्वीट करते हैं हमारे एक साथी ने यहां पर OBC आरक्षन जन संख्या के आधार पर दिया जाई यह बहस जी आपको बोल रहा हूं सर उस वो बहस में हिस्सा ले रहे थे नीरज रांगी जी सब लोगों ने रोका सर सर एक मिनट सर सर हाउस क्यों एजर नुआ सर एक मिनट सर मुझे आपने दो मिनट का टाइम दिया है प्ली हुआ सर अगर रोका नहीं तो हाउस एजन क्यों हुआ आपने रोका मैंने उसको ट्वीट कर दिया मंत्री जी नाराज हो रहे हैं इतने लोग इनके पीछे खड़े होके हमको धंका रहे हम धंकियों से डरने वाले लोग नहीं है आप जेल बेजने की धंकी दे रहे हैं आप बेज़ो जेल में जेल से कोंडरता है किसको डरा मैं सिर्फ यह कहना चाहता हूँ यह मेरी यह मेरी प्रबल धारणा है भारती जनता पार्टी के बारे में कि वो दलितों पिछ्णों आदिवासियों की विरोधी है मानिवर इस सदन की कारवाई के बारे में सत्ता पक्ष के लोग बिपक्ष के लोग ट्वीट करते हैं अब देख लीजे सर आपने एलाओ किया है वो बोल रहे थे मैं चुपचाप सुना सर ट्वीट करते हैं हमारे एक साथी ने यहां पर ओबी सी आरक्षन जन संख्या के आधार पर दिया जाए यह बहस जी आपको बोल रहा हूं सर उस वो बहस में हिस्सा ले रहे थे नीरस डांगी जी सब लोगों ने रोका सर सर एक मिनट सर सर हाउस क्यों एजन हुआ सर एक मिनट सर मुझे आपने दो मिनट का टाइम दिया है प्लीज दो मिनट का सर टाइम दिया है मुझे अपनी बात कहने लिए इन लोगों ने रोका हाउस एजन हुआ सर अगर रोका नहीं तो हाउस एजन क्यों हुआ आप ने रोका मैंने उसको ट्वीट कर दिया मंत्री जी नाराज हो रहे हैं इतने लोग इनके पीछे खड़े हो के हमको धंका रहे हम धंकियों से डरने वाले लोग नहीं है आप जील वेजने के दमकी दे रहे हैं आपके सामने सर उधर से कहरें है इनको जेल में भेजा जाएगा अरे भेजो जेल में जेल में भेजना चाहते हैं भेजो ये बात पर आई हईजी हमारे राजिस से आते के लेक्रveid excited कोंव Loris भी एजियो जेल से कौन डरता है किसको डरा है आप जेल से भई आप सर्कार में सत्ता में आप जेल बेजना चाते हैं आप प्रबल धारना है भारती जनता पार्टी के बारे में कि वो दलितों पिछलों आदिवासियों की विरोधी है। मानीवर इस सदन की कारवाई के बारे में सत्तापक्ष के लोग बिपक्ष के लोग ट्वीट करते हैं अब देख लीजे सर आपने एलाओ किया है वो बोल रहे थे मैं चुपचाप सुना सर ट्वीट करते हैं हमारे एक साथी ने हमारे एक साथी ने यहाँ पर OBC आरक्षन जनसंख्या के आधार पर दिया जा यह बहस यह आपको बोल रहा हूं सर उस वो बहस में हिस्सा ले रहे थे नीरस जांगी जी सब लोगों ने रोका सर सर एक मिनट सर सर एक मिनट सर सर हाउस क्यों एजन हुआ सर एक मिनट सर मुझे आपने दो मिनट का टाइम दिया है प्लीज दो मिनट का सर टाइम दिया है मुझे अपनी बात कहलें दिया, इन लोगों ने रोका, हाउस एजन हुआ सर, अगर रोका नहीं तो हाउस एजन क्यों हुआ, आप ने रोका, मैंने उसको ट्वीट कर दिया, मंत्री जी नाराज हो रहे हैं, इतने लोग इनके पीछे ख़़े हो के, हमको धमका रहे हैं, हम धम भाईजी हमारे रार्जे से आते के दें, इनको जेल में भेजा जाएगा, अरे भेजो जेल में, जेल से कौन डरता है, किसको डरा रहे हैं आप जेल से भाई, आप बेजे जेल में, सर यही सदन से, सदन से जेल भेज दीजे, सर सदन से जेल भेज दीजे, जेल से डराइए म मैं सिर्भिय कह रहा हूं सदन से जेल बेज दीजिए आप सरकार में सट्टा में आप जेल बेजना चाहते हैं आप लोग चिला रहें जेल बेजेंगे जेल बेजेंगे यही से बेजिए अगर निरजी मिर्जी मिर्ज जांगी प्लीज इस्टार देपेट अंतिम नहीं ओगे मैं सिर्फ यह कहना चाहता हूं ये मेरी ये मेरी प्रबल धारणा है भारती जनता पार्टी के बारे में कि वो दलितों पिछ्णों आदिवासियों की विरोधी है ये मैं मैं अणियोंे की विरोधी आदेओ मैं मैं झालकी माहना चाहता है विर भी आपगेज अचाहित के विरोधी के विरोधी जाएं में मैं मैं जांवे ग्बनागी त Rolex